नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल VASTU GURU में। आज का एपिसोड अत्यंत महत्वपूर्ण है। आज के एपिसोड में हम विस्तृत चर्चा करने जा रहे हैं आपके घर, मकान, फार्म हाउस, अपार्टमेंट, फ्लैट या बिजनेस यूनिट में बनने वाले Septic Tank की सही स्थान और सही दिशा की। जी हाँ, आपके इन सभी निर्माणों में Septic Tank सही स्थान और सही दिशा में होना चाहिए, जिससे आपको शुभ फल की प्राप्ति हो सके और पूरे घर का चुंबकीय संतुलन बरकरार रहे। Septic Tank आपके निर्माण में अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यदि Septic Tank का निर्माण सही दिशा और सही स्थान पर होगा तो शुभ फल की प्राप्ति आपको होगी। यदि इसका निर्माण सही दिशा और सही स्थान पर न हो तो आपको शारीरिक, मानसिक और आर्थिक बाधाएं आ सकती हैं। यदि इन सारी समस्याओं से बचना है तो Septic Tank के निर्माण में विशेष सावधानी रखें। आज के एपिसोड में हम जानेंगे कि Septic Tank का निर्माण किस दिशा और किस स्थान पर करवाना उचित होगा और किस स्थान एवं किस दिशा में करवाना नहीं चाहिए। इन दोनों बातों की हम विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही चित्र के माध्यम से भी हम आपको समझा देंगे, जिससे आपको Septic Tank के निर्माण में किसी प्रकार की समस्या न आए। इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें एवं बेल आइकॉन जरूर दबाइए, जिससे आने वाले एपिसोड की पहली सूचना आपको मिल सके। यदि आप वास्तुशास्त्र से संबंधित किसी भी शंका का समाधान करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपॉइंटमेंट लेकर के आप अपनी शंकाओं का भी समाधान कर सकते हैं। आइए अब हम जानते हैं कि Septic Tank का निर्माण किस दिशा में करवाएं जिससे हमें शुभ फल की प्राप्ति होगी और किस दिशा में Septic Tank का निर्माण करने से बचना चाहिए। साथ ही Septic Tank के निर्माण के दिशा के अनुसार उसका पड़ने वाला शुभ और अशुभ प्रभाव भी मैं बताऊंगा। इस एपिसोड को अंत तक देखिए। आइए अब हम जानते हैं कि Septic Tank का निर्माण किस दिशा में करवाएं जिससे हमें शुभ फल की प्राप्ति होगी। Septic Tank के निर्माण के लिए नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर, जी हाँ, वायव्य कोण ही समुचित दिशा मानी गई है। वायव्य कोण में Septic Tank का निर्माण कैसे करवाएं, उसकी लंबाई चौड़ाई कैसे हो और उसके निर्माण में क्या सावधानियां रखनी चाहिए, इसे ध्यान से सुनिए। और इसे मैं चित्र के माध्यम से भी आपको समझा रहा हूं, इसे ध्यान से देखिए। वायव्य कोण वह दिशा होती है जहां से पश्चिम और उत्तर की दीवारें आपस में आकर के मिलती हैं।
तो यदि आप पश्चिम की दीवार पर Septic Tank का निर्माण करवाना चाहते हैं तो आपको पश्चिम दिशा को नौ भाग में बांट देना है। जी हाँ, वेस्ट साइड को नौ पार्ट में आप डिवाइड कर दीजिए और वायव्य की दिशा से एक भाग छोड़ करके आप Septic Tank का निर्माण करवा सकते हैं। यह दिशा बिल्कुल उचित और सम्मत है, विधि सम्मत है। इसके अलावा Septic Tank के निर्माण के लिए आप उत्तर की दीवार का भी चयन कर सकते हैं। जी हाँ, उत्तर की दीवार पर यदि आप Septic Tank का निर्माण करवाना चाहते हैं तो उत्तर की दीवार को नौ भाग में बांट लीजिए और वायव्य कोण से दो हिस्सा छोड़ करके उसके आगे Septic Tank का निर्माण आप निश्चिंत होकर के करवा सकते हैं। इस प्रकार से आप पश्चिमी दीवार से भी सटा हुआ Septic Tank बनवा सकते हैं और उत्तरी दीवार से भी सटा हुआ Septic Tank बनवा सकते हैं। लेकिन इसमें भी कुछ सावधानी रखनी चाहिए। वह सावधानी क्या हो सकती है, इसे ध्यान से सुनिए। Septic Tank को कभी भी चार दीवारी से सटा करके नहीं बनवाना चाहिए। जी हाँ, ऐसा न हो कि आपका बाउंड्री वाल यानी कि चार दीवारी या प्लिंथ का एक दीवार Septic Tank की कॉमन दीवार हो, उससे कम से कम छः इंच की जगह अवश्य छोड़ दीजिए। उसके बाद ही आप अपने Septic Tank का निर्माण करवाइए। Septic Tank में तीन भाग होते हैं, जिसमें आप प्रयास करिए कि पहले दो कॉलम में पूर्व के साइड से उसमें जल का संग्रहण हो एवं पश्चिमी वाले हिस्से में मल या अपशिष्ट पदार्थ का संग्रहण होना चाहिए। Septic Tank के निर्माण में लंबाई हमेशा पूर्व से पश्चिम की ओर ज़्यादा होनी चाहिए एवं चौड़ाई उत्तर से दक्षिण की तरफ होना चाहिए। जी हाँ, ईस्ट टू वेस्ट अपनी लंबाई रखिए और नॉर्थ टू साउथ उसकी चौड़ाई रखिए। Septic Tank का आउटलेट हमेशा उत्तर या पश्चिम की तरफ होना चाहिए। यदि इन नियमों के अनुसार आप Septic Tank का निर्माण अपने आवास या किसी व्यावसायिक प्रतिष्ठान में करवाते हैं तो शुभ फल की प्राप्ति आपको होगी और चुंबकीय संतुलन स्थापित रहेगा। आइए हम जानते हैं कि किस दिशा में Septic Tank का निर्माण भूल करके भी नहीं करवाना चाहिए। इसका बहुत बड़ा दुष्प्रभाव होता है, इसको ध्यान से सुनिए। Septic Tank का निर्माण भूमि के मध्य में कभी नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि भूमि के मध्य का स्थान ब्रह्म स्थान होता है और ब्रह्म स्थान पर गंदगी को इकट्ठा करना बिल्कुल ही उचित नहीं है। इसलिए मध्य भाग में Septic Tank का निर्माण करवाने से हमेशा बचें, क्योंकि यह आपको बुरे फल की प्राप्ति करवाएगा।
Septic Tank का निर्माण पूर्व दिशा में भी नहीं करवाना चाहिए। जी हाँ, इससे यश में कमी और अपयश में वृद्धि होने की संभावना बनती है और Septic Tank का निर्माण पश्चिम दिशा में भी नहीं करवाना चाहिए। यदि पश्चिम दिशा में आप Septic Tank का निर्माण करवाते हैं तो यह पाया गया है कि पश्चिम दिशा में जो लोग Septic Tank का निर्माण करवाए हैं, उस पिंड में रहने वाले, उस क्षेत्र में रहने वाले लोगों के बीच अशांति बनी रहती है। यदि इससे बचना है तो पश्चिम दिशा में भी Septic Tank का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। इसके अतिरिक्त ईशान क्षेत्र, जी हाँ, नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में भी Septic Tank का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। यह दिशा भगवान शिव की दिशा है और वास्तु पुरुष का सिर भी इसी दिशा की तरफ रहता है। यदि इस क्षेत्र में आप गंदगी को इकट्ठा करेंगे तो इसका दुष्परिणाम आपको भोगना पड़ेगा और इस समस्या का कोई उपाय भी नहीं है। मैं बहुत स्पष्ट बता दे रहा हूं कि ईशान क्षेत्र में Septic Tank का निर्माण भूल करके न करवाएं। अब हम आते हैं आग्नेय दिशा की तरफ। आग्नेय दिशा जो कि अग्नि का स्थान होता है और यहाँ पर मलमूत्र इकट्ठा करने से, गंदगी इकट्ठा करने से घर के अंदर नाना प्रकार के रोग व्याधियों का वास हो जाता है। इसलिए आग्नेय दिशा में भी Septic Tank का निर्माण करवाने से आपको बचना चाहिए। उस दिशा में भी Septic Tank का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। अब हम आते हैं नैऋत्य दिशा की तरफ। जी हाँ, नैऋत्य दिशा में भी Septic Tank का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। यदि इस दिशा में आपके Septic Tank का निर्माण है भी तो आप इस बात को महसूस करते होंगे कि आपके घर में शारीरिक, मानसिक और आर्थिक समस्याएं हमेशा बनी रहती होंगी। और यह बिल्कुल सत्य है, जिस भी घर में मैंने देखा है कि नैऋत्य दिशा में Septic Tank है, वहाँ नाना प्रकार की, विविध प्रकार की समस्याएं हमेशा बनी रहती हैं और इसका कोई भी निदान नहीं है। मिलते हैं अगले एपिसोड में नई जानकारी के साथ। देखते रहिए आपका अपना चैनल VASTU GURU। नमस्कार।